नमस्कार, आप देख रहे हैं Darbhanga का पसंदीदा web channel DARBHANGA LIVE NEWS। खबरों के साथ मैं अभिषेक। सबसे पहले हेडलाइंस। Darbhanga में कोविड के आज नए 33 मामले। शुक्रवार से मुहर्रम की शुरुआत Darbhanga में हो गई। 10 दिनों तक चलने वाले मुहर्रम में पहली से 10वीं मुहर्रम तक हसन हुसैन की याद में मातम होते हैं। चुनाव आयोग की तरफ से जारी गाइडलाइंस के मुताबिक विधानसभा में पहली बार उम्मीदवारों को ऑनलाइन नामांकन दाखिल करने को कहा गया। Darbhanga शहर के बंगलागढ़ स्थित खेड़िया आवास में गणेश चतुर्थी के अवसर पर गणेश पूजनोत्सव की तैयारी जोर शोर से की जा रही है। सीएम कॉलेज में हिंदी एवं संस्कृत विभाग द्वारा वर्तमान परिप्रेक्ष्य में साहित्य और समाज विषयक वेबिनार आयोजित। अब खबरें विस्तार से।
Darbhanga का प्रतिष्ठित प्रिंटिंग प्रेस एमएस ग्राफिक्स, हमारे यहाँ प्रिंटिंग से संबंधित सभी कार्य किए जाते हैं। हमारा पता सुभाष चौक, लालबाग, Darbhanga.
कोरोना वायरस के समय आपको बैक्टीरिया से बचाने के लिए लाया है go green N ninety five mask. Distributorship के लिए संपर्क करें।
Darbhanga जिला कोविड अपडेट। पॉजिटिव संख्या कुल 1961 हो चुकी है। डिस्चार्ज की संख्या 1364 हो चुकी है। मौतें 15 पर सीमित हैं। एक्टिव केसेस अभी भी पाँच सौ बिरासी है। घर से बाहर निकलने से पहले जरूर सोचें, जरूरी काम ना होने पर घर से बाहर बिल्कुल ना निकले। अपने स्वास्थ्य की रक्षा स्वयं करें। शुक्रवार से मुहर्रम की पहली से मुहर्रम की शुरुआत हो चुकी। 10 दिनों तक चलने वाले मुहर्रम में पहली से 10वीं मुहर्रम तक हसन हुसैन की याद में मातम होते हैं। इमाम हुसैन व उनके साथियों ने ईमान, सच्चाई, नेकी, अच्छाई, इंसाफ के लिए लड़ते हुए करबला के मैदान में शहीद हुए। इस बार लॉकडाउन को लेकर मुहर्रम के लिए किलाघाट स्थित जिला मुहर्रम कमेटी Darbhanga कार्यालय परिसर में कोरोना काल को देखते हुए जिला मुहर्रम कमेटी की विशेष बैठक आयोजित किया गया। इसमें कोरोना महामारी के कारण शारीरिक दूरी और लॉकडाउन का पालन करते हुए मुहर्रम मनाने पर चर्चा हुई। चुनाव आयोग की तरफ से जारी गाइडलाइंस के मुताबिक विधानसभा चुनाव में पहली बार उम्मीदवारों को ऑनलाइन नामांकन दाखिल करने को कहा गया है। उम्मीदवारों को सिक्योरिटी की रकम भी ऑनलाइन जमा करानी होगी। साथ ही साथ प्रचार को लेकर भी आयोग ने गाइडलाइन में विस्तार से बताया है। चुनाव आयोग ने प्रचार के लिए घर-घर जाकर 5 लोगों को जनसंपर्क की अनुमति दी है। Darbhanga शहर के बंगलागढ़ स्थित खेड़िया आवास में गणेश चतुर्थी के अवसर पर गणेश पूजनोत्सव की तैयारी जोर शोर से की जा रही है। 6 दिनों तक चलने वाले इस महोत्सव को इस वर्ष कोरोना से उत्पन्न परिस्थितियों को देखते हुए पूरे सादगी से मनाया जाएगा। पूर्व महापौर ओम प्रकाश खेड़िया ने बताया कि उनके परिवार में 82 वर्षों से महागणाधिपति सिद्धि विनायक भगवान गणेश की पूजा होती आ रही है। उन्होंने कहा कि चूंकि इस वर्ष संपूर्ण विश्व कोरोना महामारी से आक्रांत है और अभी सोशल डिस्टेंस बनाए रखना अत्यावश्यक है, इस बात को ध्यान में रखते हुए पूजनोत्सव को संक्षेप में आयोजित किया जा रहा है। साहित्य का संबंध मानव जीवन के विविध पक्षों से प्रत्यक्ष रहा है। कोरोना काल में साहित्य का दायित्व अधिक बढ़ गया है। साहित्य सृजन हमें मानवीय मूल्यों एवं सामाजिक संवेदनाओं से युक्त करता है। इसके द्वारा समाज की सोच बदलती है और मानवता उच्च स्तर होती है। उच्च उक्त बातें विश्वविद्यालय हिंदी के नवनियुक्त विभाग अध्यक्ष प्रोफेसर राजेंद्र शाह ने सीएम कॉलेज दरभंगा के हिंदी तथा संस्कृत विभाग के संयुक्त तत्वाधान में वर्तमान परिप्रेक्ष्य में साहित्य और समाज विषयक वेबिनार का उद्घाटन करते हुए कहा। उन्होंने कहा कि आज की विषम परिस्थितियों व कोरोना के दौर में समाज को उभारना भी साहित्य का दायित्व है। अगर ये खबरें आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें और अगर आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि खबरें पहुंचे आप तक सबसे पहले सबसे तेज। धन्यवाद।